दोस्तों नमस्कार। आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कैस्टर सीड यानी अरंडी के ऊपर। सबसे पहले अरंडी की निर्यात की पूरी खबर जानिए विस्तार से। दोस्तों नमस्कार, मैं colonel Ajay, CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। दोस्तों, कैस्टर सीड एवं कैस्टर ऑयल एक महत्वपूर्ण ऑयल माना जाता है जिसे भारत निर्यात सबसे बड़े पैमाने पर करता है। अगस्त और सितंबर माह में अरंडी का तेल निर्यात जो एक्सपोर्ट है वो रेगुलर की तुलना में थोड़ा कम हुआ है, लेकिन अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर ये तीन महीने कैस्टर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट माने जाएंगे, क्योंकि इन तीन महीनों में लगभग एक दशमलव दो शून्य लाख टन यानी लाख टन अरंडी तेल का निर्यात होने की संभावना है और उसके लिए लगभग बयालीस लाख बोरी अरंडी की आवश्यकता होगी। पूरे देश में लगभग चालीस से पैंतालीस लाख बोरी अरंडी का स्टॉक माना जा रहा है। अतः अरंडी में फिलहाल कोई बड़ी कमी स्टॉक में नजर नहीं आती, लेकिन बैलेंस शीट तो टाइट हो, होना निश्चित है क्योंकि ये नेक टू नेक होगा। अरंडी का भाव पिछले कुछ दिनों में तेजी से प्रति केजी, तेजी से प्रति बीस किलो सत्तर से अस्सी रुपए घट जाने से अब थोड़ा सुधार होने की संभावना भी बन सकती है। जैसे जैसे सीजन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे बैलेंस शीट टाइट होने से आवक घटती जाएगी और उसके बाद भाव, भाव में कुछ सुधार होने की संभावना बताई जा रही है। यदि हम देखें कच्छ में, गुजरात के कच्छ में चालीस दिन से लगातार दैनिक एवरेज जो अराइवल है यानी आवक है वो दस हज़ार बोरी अरंडी की आवक होने से चार लाख बोरी का स्टॉक कम हो गया है। फिलहाल कच्छ में दो दशमलव पाँच शून्य से तीन लाख बोरी अरंडी का स्टॉक होने का अनुमान लगाया जा रहा है। कच्छ में पिछले दो तीन दिनों में अरंडी की आवक घटने के भी समाचार हैं। कच्छ में एक जनवरी सन दो हज़ार बाईस को पचास से पिचहत्तर हजार बोरी स्टॉक रहने का अनुमान था, जबकि गत वर्ष एक जनवरी दो लाख बोरी का स्टॉक था। नई फसल जब सामने बड़ी होती है तो कैरी फॉरवर्ड स्टॉक थोड़ा कम अक्सर रहता है। कच्छ में चालू वर्ष में एक महीना अरंडी की बुआई पहले होने से अराइवल का प्रेशर एक महीने पहले आने की उम्मीद है। हर वर्ष मार्च महीने में अरंडी की आवक बिल्कुल पीक पे यानी सर्वोच्च स्तर पर होती है, जो नए सीजन में फरवरी में अब पीक पे होने की की संभावना है। कच्छ में अरंडी की बुआई भारी वृद्धि होने से नए सीजन में अड़तालीस से पचास लाख बोरी की उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा है, जो चालू वर्ष में बत्तीस से पैंतीस लाख बोरी हुआ था।
यानी 32 से 35 लाख बोरी के मुकाबले 48 से 50 लाख बोरी का उत्पादन होने का उम्मीद है। ये इसमें भारी वृद्धि हो सकती है। कच्छ में नई अरंडी की छुटपुट आवक नवंबर के एंड में शुरू हो जाएगी और दिसंबर में दैनिक नई अरंडी दो से तीन हजार बोरी की आवक दिखाई होने का अनुमान लगाया जा रहा है। यदि कच्छ के अंदर जो यूनिट हैं उनकी दैनिक क्षमता लगभग तीस हजार बोरी क्रशिंग की है, जो लेकिन सामान्य रूप से बीस हजार बोरी की आवक दैनिक मिले तब कच्छ की यूनिटों की ज़रूरत पूरी हो जाती है। नए सीजन में फरवरी महीने में कच्छ की यूनिटों को पर्याप्त मात्रा में कैस्टर यानी अरंडी मिलने का अनुमान है। एक मोटे अनुमान के अनुसार कच्छ को छोड़कर गुजरात, राजस्थान और आंध्र प्रदेश में नई अरंडी की आवक 31 दिसंबर तक में 10 लाख बोरी तो हो चुकी का अनुमान है। अगस्त और सितंबर में अरंडी का, का तेल का निर्यात कम हुआ था, जिसकी हम आपको अग्रिम सूचना दे चुके हैं। तो दोस्तों, अरंडी के ऊपर आगे क्या संभावना बनेगी इसके लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात, तिलहन, दलहन, मसाला, कपास, गवार सीड, इन सभी की विशेष रिपोर्ट के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। देश का पहला चैनल ajayastromoneyguru जो 42 कमोडिटीज पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को भी अवश्य पुश कीजिए। All the very best, good luck, happy trading.